तो आज के इस लेक्चर में हम लोग दो टॉपिक्स को कवर करेंगे। एक तो होगा आपका sources of constitution, यानी indian constitution जिन जिन सोर्सेज से लिया गया है, पहले उन सोर्सेज को हम लोग देखेंगे और फिर उन सोर्सेज को याद करने की एक छोटी सी ट्रिक भी हम लोग देखेंगे, ताकि जो बेसिक क्वेश्चंस आते हैं सोर्सेज के ऊपर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो कि एमसीक्यू लेवल का होता है, तो वो सारे आपके कवर हो जाएंगे। तो अगर आप इस नोट्स को फॉलो करते हो और अगर इस ट्रिक को भी देखते हो तो आपके सोर्सेस वाले सारे सवाल हो जाएंगे। साथ ही एक और टॉपिक हम लोग करेंगे salient features of the Indian constitution, यानी constitution के कुछ फीचर्स हैं। हालांकि इसके ऊपर सवाल आने के उतने ज़्यादा चांसेस नहीं होते, लेकिन फिर भी हम लोग टॉपिक छोड़ेंगे नहीं कोई, तो इसको भी हम लोग कवर करने वाले होंगे इस लेक्चर के अंदर। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि sources of Indian constitution में पहला हो गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। ठीक, तो 1935 में आपको पता होगा एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट लाया गया था अंग्रेज़ों द्वारा। इसके अंदर बहुत बड़ा ढांचा प्रोवाइड किया गया था और आप समझ सकते हो कि हमारा जो constitution है उसका एक बहुत बड़ा जो स्केलेटन है, उसकी जो मूल भाग है वो इसी एक्ट से आता है। बहुत सारे जो नियम कायदे आप आज देखते होंगे वो सारी चीज़ें इससे बोरो की गई हैं। तो ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है ये बहुत बड़ा चंक है, मेजर सोर्स है हमारे constitution का, बहुत सारी चीज़ें इससे आती हैं। तो उनमें से कुछ चीज़ें जो हैं वो यहाँ पे लिखी हुई है जो एग्जाम में जनरली आपसे पूछा जाता है। तो उसमें एक हो गया फेडरल सिस्टम। फेडरल सिस्टम का मतलब क्या हो गया? फेडरल सिस्टम बेसिकली ये होता है कि स्टेट्स का अपना अलग अलग चलेगा, यानी स्टेट्स की व्यवस्था अलग चलेगी, उनका अलग गवर्नमेंट चल रहा होगा और साथ ही साथ उनके साथ में एक सेंट्रल गवर्नमेंट भी होगा, यानी स्टेट गवर्नमेंट्स अलग होंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट एक अलग होगा। तो इन दोनों के बीच का जो तालमेल होता है इसी को फेडरल सिस्टम बोलते हैं। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में लाया गया था। फिर एक ऑफिस ऑफ गवर्नर, ये भी इसी एक्ट में दिया हुआ है। इमरजेंसी के जो पावर्स हैं, हम आप सभी को पता होगा कि तीन तरह की इमरजेंसीज लगती है, इसके बारे में डिटेल्स में हम लोग इमरजेंसी वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। तो इमरजेंसी पावर्स इसके अंदर, और पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक, जो आप यूपीएससी आज आप देखते हो, तो ये सारी चीज़ें भी इसके अंदर मेंशन्ड है। हालांकि इस तरह का एक सिमिलर एग्जाम पहले ही अंग्रेज़ों ने इंट्रोड्यूस कर दिया था, लेकिन एक प्रॉपर जो पब्लिक सर्विस कमीशन बना के काम करना है वो इस एक्ट में इंट्रोड्यूस किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं ब्रिटिश constitution को। तो ब्रिटिश constitution में सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। आपको पता होगा गवर्नमेंट जो होती है, कोई भी डेमोक्रेसी जो होती है बेसिकली दो तरह की होती है। एक होगा आपका प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, जिसमें जो प्रेसिडेंट होता है वो अपनी सरकार चुनता है, ठीक, वो अपने कैबिनेट, वो अपने मंत्री, सारी चीज़ों को वो चुनता है। और दूसरा होता है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। इसमें क्या होता है कि सारे जो एमपी एमएलए चुने जाते हैं, एमपी चुने जाते हैं, एमएलए चुने जाते हैं, और ये रिप्रेजेंटेटिव आपस में मिल करके एक लीडर को चुनते हैं जिसको कि प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं या फिर चीफ मिनिस्टर बोलते हैं। तो ये वाला जो सिस्टम है ये पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हमने ब्रिटिश constitution से लिया था। रूल ऑफ लॉ भी हमने वहीं से लिया है। सिंगल सिटीजनशिप, सिटीजनशिप सिर्फ और सिर्फ एक होगा, ये हमने ब्रिटिश constitution से लिया है। आपको पता होगा कि बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ पे दो दो सिटीजनशिप या उससे ज़्यादा सिटीजन आप हो सकते हो, यानी एक से ज़्यादा देश के नागरिक हो सकते हो। तो ये वाली चीज़ें हमारे यहाँ नहीं है। बाई कैमरलिज्म, ठीक है, बाई कैमरलिज्म यानी कि एक साथ दो दो हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट चलते हैं, ठीक, यानी कि आपका एक लोकसभा भी चलता है और एक राज्यसभा भी चलता है। ये जो सिस्टम है दो दो हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट का, इसे बाई बाई कैमरलिज्म कहते हैं। ये भी आपका ब्रिटिश constitution लिया गया है। Office of the CAG, controller and auditor general, आप सबको पता होगा, स्पेशली जो लोग प्रिपरेशन करते हैं कुछ कुछ एग्जाम्स की, तो उसके अंदर इस डिपार्टमेंट में जाने का भी होता है। तो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल का जो ऑफिस है ये ब्रिटिश constitution से लिया गया है। और लॉ मेकिंग का प्रोसीजर है, जो लॉ किस तरह से बनेंगे, वो भी ब्रिटिश constitution से लिया गया है। आप सभी इसको अच्छा से समझो, नोट्स तो आपको मिल ही जाएगा ऐप के अंदर, तो नोट्स बनाने का आपको चिंता नहीं करना। अगर आप खुद से बनाना चाहते हो तो बना सकते हो, अदरवाइज़ ये नोट्स आपके सफिशिएंट रहेंगे, इससे ज़्यादा आप क्या ही लिखोगे अपने कॉपी में। हालांकि अपने लैंग्वेज में लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो, और आगे आपको ट्रिक्स भी मिलने वाली है, थोड़ा सा वेट कर लो, पहले पूरी चीज़ें समझ लो, फिर ट्रिक्स से हम लोग इसको याद करने की भी कोशिश करेंगे। नेक्स्ट आते हैं यूएस constitution में। देखो यूएस constitution वाले सवाल आजकल काफ़ी ज़्यादा बनते हैं, तो इसके अंदर सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ हमने ली है वो है फंडामेंटल राइट्स का, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होगा, हम सबको कुछ राइट्स मिल रखी हैं, तो इन फंडामेंटल राइट्स को हमने यूएस constitution से बोरो किया है। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, ये भी यूएस constitution, जुडिशियल रिव्यू का जो प्रोसेस है ये भी, impeachment of the president very very important, इससे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, तो ये आपके यूएस constitution से लिया गया है। वो पोस्ट ऑफ वाइस प्रेसिडेंट आप सबको पता होगा, क्योंकि अभी इलेक्शन वगैरह चला है प्रेसिडेंट का, वाइस प्रेसिडेंट का, तो इससे सवाल आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से समझ के रखिएगा। और फिर जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, यानी सुप्रीम कोर्ट के जज को अगर हटाना है या फिर हाई कोर्ट के जज को अगर हटाना है किसी को, तो इसका जो प्रोसीजर होगा ये हमने भी यूएस के constitution से ही लिया है। तो ये सारी चीज़ें आपको समझनी है। आयरिश constitution, आयरिश constitution का मतलब क्या होगा, आयरलैंड, आयरलैंड जो देश है वहाँ के constitution से हमने क्या लिया है, तो directive principles of state policy, very very important, इससे बहुत बार सवाल आएंगे किसी भी एग्जाम में, एमसीक्यू बेस्ड जो एग्जाम्स होता है उसके अंदर ये सवाल ज़रूर बनेगा आपका। तो DPSP, directive principles of state policy, हमने आयरिश constitution से लिया है। Next, method of election of the president, यानी प्रेसिडेंट इलेक्शन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी न्यूज़ में चला है, तो इसको आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। नॉमिनेशन, बारह जो मेंबर्स हैं आपको पता होगा प्रेसिडेंट जो है नॉमिनेट करके भेजते हैं, ठीक है, मनोनीत, हिंदी में जिसको मनोनीत कहते हैं कि प्रेसिडेंट की मर्जी से वो लोग जाते हैं, तो ये वाली चीज़ भी हम लोगों ने किससे ली है, आयरिश constitution से लिया है। कनेडियन constitution अगेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो क्या है, quasi federal form of government. Quasi federal, इसको हिंदी में अगर आप समझोगे तो मोटा मोटा इसका ये मतलब है कि जो गवर्नमेंट है वो कहने को तो फेडरल ज़रूर है, लेकिन जो झुकाव है पावर्स का, शक्तियाँ जो ज़्यादा किसको हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा शक्तियाँ हैं और स्टेट गवर्नमेंट्स को कम शक्तियाँ हैं। तो ज़्यादा शक्तियाँ जो सेंट्रल गवर्नमेंट को मिली हैं, यानी कि फेडरेशन जो है वो सेंटर स्ट्रांग होगा जहाँ पे, ये चीज़ें हमने कहाँ से ली, कनेडियन constitution से ली, ठीक। उसके बाद है residuary powers to the centre. Residuary powers ये क्या होता है पहले ये समझते हैं। देखो ये क्या होगा कि आपको पता होगा कि तीन तरह के लिस्ट होते हैं हमारे संविधान में, ठीक। एक होता है यूनियन लिस्ट, एक होता है स्टेट लिस्ट और फिर एक होता है कंकरेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट में जो सब्जेक्ट्स है इसके ऊपर लॉ कौन बना सकता है? सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकती है। स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं उसके अंदर लॉ बनाने का पूरा अधिकार किसको है? स्टेट्स को है। जैसे कि पुलिस आपको पता होगा एक स्टेट सब्जेक्ट है, तो इसके ऊपर सारा जो लॉ वगैरह बनेगा ये कौन बनाएंगे? स्टेट गवर्नमेंट्स अपने अपने हिसाब से बनाएंगे। और एक जो कंकरेंट लिस्ट है, इस कंकरेंट लिस्ट में दोनों में से कोई भी बना सकता है, ठीक। ये दोनों अपने हिसाब से शेयर करते हैं, मोटा मोटा भी समझो, ऐसे डीप में नहीं जाएंगे, डीप में इसमें जाओगे तो थोड़ी और चीज़ें हैं वो हम लोग आगे कवर करेंगे। लेकिन इसके अलावा मान लो कोई ऐसा सब्जेक्ट आता है जो ना स्टेट लिस्ट में है और ना ही कंकरेंट लिस्ट में है, यानी ना इसमें है ना इसमें है, तब के केस में क्या होगा कि उसमें भी यूनियन गवर्नमेंट को ही पावर मिलेगी, ठीक। यानी कि सेंटर ही वहाँ पे लॉ बनाएगा ऐसे लिस्ट में, ऐसे सब्जेक्ट्स में जो कि ना स्टेट लिस्ट में होंगे ना कंकरेंट लिस्ट में होंगे। इसे बोलते हैं रेसिजुअरी पावर्स। अगर उतना समझ में नहीं आया तो एमसीक्यू लेवल पे इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं, बस आप रट्टा भी मार लोगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। रेसिजुअरी पावर्स जो है वो सेंटर्स को मिले हुए हैं, यानी ऐसे चीज़ें जो सेंटर जो स्टेट लिस्ट में नहीं है, कंकरेंट लिस्ट में नहीं है, दोनों के लॉ बनाने का पावर किसको है? यूनियन गवर्नमेंट को या सेंट्रल गवर्नमेंट को है। और advisory jurisdiction of supreme court, ये वाली चीज़ भी कैनेडियन constitution से हम लोगों ने ली है। इसको डिटेल्स में हम लोग आगे बढ़ेंगे तो इसको अभी उतना डिटेल्स में जाने का जरूरत नहीं, जब सुप्रीम कोर्ट कवर हो रहा होगा तब हम लोग इसको बात कर लेंगे। कुछ अदर सोर्सेस हैं, ये चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं और फिर आएंगे इंपॉर्टेंट पार्ट में जो ट्रिक्स है कि जिससे आपको याद हो जाए। तो देखो जर्मनी से हम लोगों ने क्या लिया है, बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये चीज़ें हमेशा आती रहती है। तो फंडामेंटल राइट्स जो है वो आपके सप्रेस हो जाएंगे, कुछ गिने चुने राइट्स को छोड़ करके सारे फंडामेंटल राइट्स आपके सप्रेस हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। कब? जबकि इमरजेंसी लगता है। जब इमरजेंसी लगेगी देश में तो कुछ छोड़ के बाकी सारे फंडामेंटल राइट्स खत्म हो जाएंगे। तो ये हमने जर्मनी से उठाया, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या लिया है, कंकरेंट लिस्ट का कॉन्सेप्ट अभी पहले बताया मैंने, एक स्टेट लिस्ट होता है, सेंट्रल लिस्ट होता है, कंकरेंट लिस्ट होता है, तो वो हमने क्यों ऑस्ट्रेलिया से लिया है। Joint sitting of parliament by two houses, आपको पता होगा कि जो हमारे दो हाउसेस हैं यानी लोकसभा है राज्यसभा है, तो कुछ मैटर्स पे इन दोनों की जॉइंट सिटिंग होती है, यानी सारे मेंबर्स एक साथ बैठ के कुछ चीज़ों पे चर्चा करते हैं। ये जो जॉइंट सिटिंग है ये हमने ऑस्ट्रेलिया से बोरो किया है। Freedom of trade and commerce, आप सबको पता होगा कि अगर मान लो बिहार में गेहूँ उगता है तो ये गेहूँ उगा करके इसको ट्रेड किया जा सकता है, कहाँ पे? केरला के अंदर ट्रेड किया जा सकता है, इसकी पूरी आपको छूट है। ये जो ट्रेड एंड कॉमर्स का जो फ्रीडम है ये किस, ये हमने ऑस्ट्रेलिया से ही बोरो किया है। रशिया यानी जो फॉर्मर यूएसएसआर था उससे हम लोगों ने क्या लिया है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ का कॉन्सेप्ट लिया है। अगेन ये वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी न्यूज़ में चल रहा है, तो इसको आप अच्छे से याद करके जाओगे, रशिया से ये वाला सवाल आने के चांसेस ज़्यादा हैं। और जस्टिस वाले जो चीज़ें हैं जो हमने प्रियम्बल जब पढ़ा था तो उसमें आप लोगों ने ध्यान दिया होगा, जस्टिस सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल, ये तीन तरह के जस्टिस की बात की गई थी। तो ये वाला जो जस्टिस का कॉन्सेप्ट है जो प्रियम्बल में डाला हुआ है ये हमने रशिया से या फिर यूएसएसआर से लिया है। फ्रांस से हम लोगों ने क्या लिया, रिपब्लिकन सिस्टम। रिपब्लिकन सिस्टम के मतलब भी हम लोगों ने पहले डिस्कस किया था प्रियम्बल वाले लेक्चर में कि एक जो है हमारा इलेक्टेड हेड ऑफ स्टेट होगा, ठीक, इलेक्टेड हेड ऑफ स्टेट होगा, कोई मोनार्की नहीं होगी। जैसे ब्रिटेन में अभी आप लोगों को पता होगा कि जो रानी का निधन हुआ है तो रानी जो थी वहाँ की हेड ऑफ स्टेट थी।
लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है कि हमारे यहाँ elected head head of state होता है, जिसे हम प्रेसिडेंट के नाम से जानते हैं। तो ये वाली चीज़ भी हमने किससे ली, फ्रांस से लिया है। फिर जो लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी का कॉन्सेप्ट है जो कि प्रियम्बल में डाला हुआ है, ये भी हम लोगों ने फ्रांस से ही बोरो किया है। फाइनली साउथ अफ्रीकन constitution से क्या लिया है हम लोगों ने, तो साउथ अफ्रीकन constitution से हमने लिया है प्रोसीजर फॉर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, यानी constitution को अगर बदलना है तो कैसे बदलना है, टू थर्ड्स मेजोरिटी वाला, वन थर्ड, ये वाली जो चीज़ें होती है मेजोरिटी वगैरह, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने साउथ अफ्रीका से बोरो किया है, साउथ अफ्रीका के constitution से। और राज्यसभा के मेंबर्स का जो इलेक्शन होता है वो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के बेसिस पे जो होता है, ये क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग जब राज्यसभा पढ़ेंगे तब देखेंगे। तो ये भी हम लोगों ने साउथ अफ्रीका के constitution से लिया है। चलो अब आ जाते हैं ट्रिक्स के ऊपर। तो देखो ट्रिक में क्या है कि आयरिश constitution, इसकी ट्रिक ये है कि Ellie's DP is number one, ठीक है, नंबर को एन ओ से ही रिप्रेजेंट करना, कंप्लीट नंबर मत लिखना क्योंकि इसकी ज़रूरत है। अब देखो ये जो एली है, मान लो एक एली नाम की लड़की है, उसका डीपी बहुत अच्छा है, इस तरह से आप याद कर लो। तो Ellie's DP is number one, इसमें एली का मतलब क्या हो गया, इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट. देखो ये अभी लग रहा होगा सुनने में थोड़ा अटपटा सा, लेकिन ये अटपटा है इसीलिए आपको याद हो जाएगा। डीपी का मतलब हो गया डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, और नंबर वन, एन नंबर का एन ओ जो है इसका मतलब हो गया nomination of members to the Rajya Sabha. तो राज्यसभा में जो हम नॉमिनेट करते हैं बारह सदस्यों को प्रेसिडेंट, वो हमने आयरिश constitution से लिया है। तो Ellie's DP is number one, इस तरह से ध्यान में रखोगे इस एक स्टेटमेंट को तो आपको याद हो जाएगा। नोट्स में प्रोवाइडेड है, आप अपने लैंग्वेज में भी लिख सकते हो, हो सकता है वहाँ एक लड़की का चेहरा भी बना दोगे तो और अच्छे से याद हो जाएगा, उसके नीचे नंबर वन लिख दोगे तो और अच्छे से याद हो जाएगा। फोटोग्राफिक मेमोरी किसी किसी की अच्छी होती है। यूके के constitution को अगर याद करना है तो इसका भी ट्रिक है, थोड़ा फनी है इसलिए आपको याद रहेगा। ये है पार्ले बिस्किट, ठीक है, पार्ले बिस्किट, और इसको इसी तरह से लिखना है। लिखने का तरीका यही है कि आर बड़ा है, इसका रीज़न आप समझो। पार्ले बिस्किट में जो पा है, पा का मतलब क्या हो गया, पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट, ठीक। फिर पार्ले में जो र है, आर है, कैपिटल आर, इसका मतलब हो गया रूल ऑफ लॉ। ले का मतलब है लेजिस्लेटिव प्रोसीजर। बिस्किट का जो बी है उसका मतलब हो गया बाई कैमरलिज्म। बाई कैमरलिज्म हम लोगों ने पहले ही समझा था क्या होता है। और जो एस है, एस का मतलब हो गया सिंगल सिटीजनशिप। तो इससे मैक्सिमम चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। हालांकि कुछ और चीज़ें हम लोगों ने लिया है, इससे कैग भी लिया है, तो इसको कैग आप अलग से लिख सकते हो। आप ये इमेजिन कर सकते हो कि जो कैग साहब हैं, हमारे जो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है, वो पार्ले बिस्किट खा रहे हैं, ठीक। इस तरह से आप इमेजिन करोगे या साइड में लिख दोगे तो इससे भी आपको याद होने में आसानी रहेगी। यूएस के constitution से जो चीज़ें हम लोगों ने ली है उसको याद करने का जो ट्रिक है वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो हालांकि इसका आपको एक सेंटेंस याद करना पड़ेगा, तो उसका सेंटेंस ये है कि president needs fund for removal of present vice president and जजेस इन द यूएसए। लास्ट में यूएसए लगाना बहुत ज़रूरी है। तो president needs fund for removal of present vice president and जजेस इन द यूएसए। इसमें प्रेसिडेंट से आप समझोगे कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का कॉन्सेप्ट है कि हमारा एक प्रेसिडेंट होगा, तो प्रेसिडेंट का कॉन्सेप्ट हम लोगों ने यूएस constitution से लिया है। फंड का मतलब है, जो यहाँ पे फंड है, फंड्स का मतलब क्या हो गया, फंडामेंटल राइट्स हो गया।
रिमूवल से हम लोग क्या समझेंगे तो इम्पीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट, यानी प्रेसिडेंट को हटाने का जो प्रोसीजर है, removal of supreme court, supreme court and high court के जो जजेस को रिमूव करने का, हटाने का जो प्रोसीजर है, ये भी हम लोगों ने कहाँ से लिया, यूएस के constitution से। प्रेजेंट से हम लोग क्या समझते हैं तो प्रेजेंट से हम लोगों ने प्रियम्बल लिया है, ठीक है। यूएस constitution में भी एक प्रियम्बल है, यूएस constitution में एक प्रियम्बल है, तो ये प्रियम्बल हम लोगों ने कहाँ से बोरो किया, प्रियम्बल का कॉन्सेप्ट बोरो किया, पूरा प्रियम्बल नहीं बोरो किया है यूएस के constitution से। वाइस प्रेसिडेंट, तो देखो post of the vice president, vice president की भी एक पोस्ट रहेगी, तो ये भी हम लोगों ने यूएस के constitution से लिया। और जजेस, तो यहाँ पे जजेस से हम क्या समझेंगे, इंडिपेंडेंस है जुडिशरी की और जुडिशियल रिव्यू का जो कॉन्सेप्ट है ये हम लोगों ने यूएस के constitution से लिया। कैनेडियन constitution को अगर आप याद करना चाहते हो कि इससे हम लोगों ने क्या चीज़ें उठाई हैं, तो इसमें एक सिंपल सा सेंटेंस है, can I know feds address, ठीक है, can I know feds address. इसको एड्रेस को इसी तरह से लिखना क्योंकि यही आपको याद करने में ध्यान आएगा। तो कैन से आप हो गया कनाडा, यानी कैनेडियन constitution की बात हो रही है। फेड्स का मतलब हो गया federation with a strong centre. Again मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये सवाल आएगा, बहुत हाई चांस है किसी भी एग्जाम के अंदर इस क्वेश्चन की आने की, बहुत बार आता है, रिपीटेड क्वेश्चन रहता है हमेशा। एड्रेस में जो ऐड है इसमें क्या हो गया, advisory jurisdiction of the supreme court, supreme court की एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन ये ऐड, और रेस में residuary powers to the centre. और इसका क्या मतलब होता था ये ऑलरेडी हम लोग डील कर चुके हैं इसी लेक्चर में, तो इसमें डिटेल्स में अभी मैं नहीं जाऊँगा, ठीक। अब आ जाते हैं कुछ फीचर्स के ऊपर जो Salient features के नाम से होते हैं। सवाल आने के उतने ज़्यादा चांस नहीं है क्योंकि ओवरऑल जब आप पढ़ोगे पूरा पॉलिटी आप खत्म करोगे तो ये सारी चीज़ें अपने आप आपको रियलाइज़ हो जाएंगी, लेकिन फिर भी आप ऊपर ऊपर से देख लो तो देखो इंडिया का जो constitution है वो lengthiest constitution of the world है। बहुत बार इससे क्वेश्चन आते हैं, लेकिन आजकल जो अच्छे लेवल के एग्जाम्स हो गए सेंटर वाले, सेंट्रल गवर्नमेंट वाले, उसमें इतना क्वेश्चन इसका नहीं आ रहा है। तो फिर भी आप समझने के लिए समझ लो कि इंडिया जो का जो constitution है सबसे बड़ा लिखा हुआ constitution है, ठीक। अलग अलग सोर्सेज से हम लोगों ने उठाया है, जैसे कि कुछ देर पहले हम लोगों ने बात की, बहुत सारे जो भी चीज़ें हमें अच्छी लगी अलग अलग देश में जो चीज़ें चल रही थी वहाँ से हम लोगों ने इसको उठाया है। मतलब उठाने का मतलब है कि उनसे अच्छी बातों को हम लोगों ने लिया है और बुरी बातों को रिजेक्ट किया है। Mixture of rigidity and flexibility, इसका क्या मतलब है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारा जो constitution है वो रिजिड भी है और फ्लेक्सिबल भी है, यानी कि कुछ मुद्दे जो हैं हमारे constitution में अगर हमको उनको अमेंड करना है यानी कि चेंज लाना है उसके अंदर, तो हम ईजिली इसको simple majority of the vote, ठीक है, simple majority of the vote से इसको अमेंड कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। सिंपल मेजोरिटी का क्या मतलब हो गया कि 50% से ज़्यादा लोगों ने कह दिया कि हाँ अमेंडमेंट होना चाहिए इस चीज़ की, तो हो जाएगा। लेकिन कुछ मुद्दे हैं जो कि मेंशन है, उसमें आपको सिंपल मेजोरिटी नहीं, आपको 2/3 मेजोरिटी चाहिए, एक तो टू थर्ड थर्ड चाहिए। उसके बाद इसमें और भी सेफ गार्ड्स लगाए गए हैं जो कि ज़्यादा बड़े फीचर्स है constitution के, उसको अच्छे से प्रोटेक्ट किया गया है कि उनकी मेजोरिटी आसानी से उनका जो अमेंडमेंट है नहीं हो सके। तो ये जो चीज़ें हैं कि कुछ चीज़ें इजीली अमेंड हो जाती है, कुछ चीज़ों को अमेंड करने के लिए काफ़ी बड़ी मेजोरिटी वगैरह चाहिए होती है और उसको फिर स्टेट वगैरह से अप्रूवल ये सब लेना पड़ता है, काफ़ी लंबा कॉन्सेप्ट होता है। तो ये चीज़ें जो है इसी को हम बोलते हैं कि रिजिडिटी और फ्लेक्सिबिलिटी का मिक्सचर है। ये हालांकि आपके एमसीक्यू वाले सवाल में उतना काम नहीं आएगा, ये स्टेट पीसीएस ये सब चीज़ों में उतना पूछता है, इसको यहाँ पे आप छोड़ भी सकते हो। Preamble of the constitution, preamble है हमारे constitution में, ये एक फीचर है। फेडरल सिस्टम है, यूनिटरी बायस, इसका क्या मतलब है कि हम फेडरल सिस्टम मानते हैं, यानी कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट होगी और बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट्स होंगे, लेकिन ज़्यादा जो पावर है वो सेंट्रल को हमेशा दी जाएगी, ये है। डेमोक्रेटिक सिस्टम हम फॉलो करते हैं, यानी कि यहाँ पे इलेक्शंस होंगे, लोग आपस में मिल करके अपने रूलर्स को चुनेंगे या फिर अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनेंगे। रूलर्स एक गलत वर्ड हो गया, रिप्रेजेंटेटिव ज़्यादा सही वर्ड है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगा। पार्लियामेंट्री फॉर्म क्या होता है हम लोगों ने पहले ही डिस्कस किया है, तो इसको मैं फिर से डील करके लंबा नहीं खींचूंगा। फंडामेंटल राइट्स एंड ड्यूटीज़, तो हम सबको कुछ राइट्स मिलेंगी, हम सब के कुछ अधिकार होंगे और हमारी कुछ ड्यूटीज़ भी रहेंगी, यानी हमें ये चीज़ें करनी भी हैं। इन चीज़ों के लिए हम जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं अगर ये चीज़ें फॉलो नहीं करती है सरकार या फिर कोई भी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन ड्यूटीज़ के लिए ये उतनी ज़्यादा लागू नहीं होता ये वाला सेम चीज़। हमारे देश में constitution में क्या है, यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज है, यानी कोई भी व्यक्ति जो 18 वर्ष के ऊपर का है वो वोट दे करके अपनी सरकार को चुन सकता है, अपनी पार्टिसिपेशन को दर्ज करा सकता है। इंटीग्रेटेड एंड इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, जुडिशरी हमारे देश में इंडिपेंडेंट है, इसका क्या मतलब होता है हम बाद में समझेंगे। इंटीग्रेटेड का देखो सिंपल सा ये मतलब है कि जो यूएस का constitution है उसमें स्टेट्स के अलग अलग अपने कोर्ट्स होते हैं, स्टेट का कोर्ट यानी स्टेट में भी एक सुप्रीम कोर्ट्स होता है, हर स्टेट के अंदर कोर्ट वगैरह होते हैं, और सेंटर का अपना एक अलग कोर्ट का सिस्टम चलता है, ठीक। बट हमारे देश में क्या है कि एक ही कोर्ट का सिस्टम चलेगा, डिस्ट्रिक्ट के अपने कोर्ट्स होंगे, उसके बाद आपके हाई कोर्ट्स होंगे और फिर उसके ऊपर सबसे ऊपर होगा सुप्रीम कोर्ट। यही जो सिस्टम है ये सारे स्टेट्स के ऊपर भी लागू होगा और सेंटर के ऊपर भी लागू होगा। हमारे देश में एकमात्र अकेला सुप्रीम कोर्ट रहता है। तो ये वाली जो चीज़ है ये हो गया इंटीग्रेटेड जुडिशरी का मतलब, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर सवाल आ सकते हैं। Directive principles of state policy हमारे यहाँ दी गई हैं, इनको डिटेल्स में हम लोग आगे डील करेंगे। बेसिकली इसमें जो हमारे संविधान के निर्माता थे कुछ ऐसी चीज़ें डालना चाहते थे जो उनको उस वक्त लगा था कि हमारे स्टेट, अ, constitution में होनी तो चाहिए, लेकिन उस वक्त जो देश है इनके लिए रेडी नहीं है, ठीक है। कुछ चीज़ें इसमें डाली गई हैं, जैसे इसमें बोला गया है कि सेंटर को यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की कोशिश करनी चाहिए, हिंदी जो है हिंदी को प्रमोशन होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें उनको लगा कि उस वक्त देश इन सारी चीज़ों के लिए रेडी नहीं है, तो ऐसी कुछ चीज़ें डी पी एस पीज़ में डाली गई थी जो कि constitution का पार्ट तो है लेकिन आ, उतना ज़्यादा इन्फोर्सेबल नहीं है ये डायरेक्टली, इसमें थोड़ा अलग प्रोसेस फॉलो होता है। इनके ऊपर भी हम लोग डिटेल्स में पढ़ेंगे, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। इमरजेंसी के प्रोविजन है हमारे constitution में। सेक्युलर है हमारा constitution, हमारा constitution हमारा देश सेक्युलर है, यानी कि पंथ निरपेक्ष है, किसी एक धर्म को हम इंपॉर्टेंट नहीं देते, हम सारे धर्मों को बराबर, सारे पंथों को बराबर मानते हैं। थ्री टीयर गवर्नमेंट हमारे यहाँ फॉलो होती है। थ्री टीयर का मतलब क्या है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, सारे स्टेट के अपने स्टेट गवर्नमेंट्स होंगे, और एक तीसरा सिस्टम होगा लोकल बॉडीज़ का। लोकल बॉडीज़ यानी कि आपका क्या म्यूनसिपैलिटी होगी, आपके अंदर म्यूनसिपैलिटी के चुनाव होंगे, या फिर पंचायती राज सिस्टम होगा, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस होंगे, इनके भी अपने चुनाव होंगे। ग्रास रूट, इसको क्या हम बोलते हैं, इसको बोलते हैं ग्रास रूट डेमोक्रेसी। तो हमारे यहाँ ग्रास रूट भी डेमोक्रेसी होगी, हमारे यहाँ सेंटर पे भी डेमोक्रेसी होगी और स्टेट के अंदर भी डेमोक्रेसी होगी। तो ये जो चीज़ है ये three tier form of government है।
तो यहाँ पे ये दो टॉपिक्स ख़त्म होते हैं आपके। नोट्स आपको ऐप में मिल जाएंगे, टॉपिक आपको आई होप सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। ऑलमोस्ट सब कुछ कवर किया है हम लोगों ने, एक दो चीज़ें हटाई हैं जो कि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है एमसीक्यू वाले क्वेश्चंस के लिए, बाकी सारा चीज़ ऑलमोस्ट आपका पूरा कवर्ड है। नोट्स अगर आप चाहो अपनी लैंग्वेज में बनाओ प्रेफरेबली तो वही होगा, लेकिन अगर आपके पास टाइम का थोड़ा क्रंच है तो आप इन नोट्स के साथ भी काम चला सकते हो। PDF आपको हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा। कहाँ पे? ऐप में जाओगे, ऐप में ऊपर में आपको PDF का सेक्शन दिख रहा होगा पहले, तो PDF के सेक्शन में जाओगे, वहाँ पे सारे आपको PDF में अवेलेबल रहेंगे, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। अभी मैंने इंग्लिश वाले नोट्स से पढ़ा है, बट हिंदी वाले भी अवेलेबल रहेंगे, टेंशन की बात नहीं है। चलो सही है।